लास्ट ईयर मैंने आपको एक स्टॉक बताया था जो कि आपको नज़र रखनी थी, आपने रखी होगी तो बहुत अच्छा मूवमेंट आपको देखने को मिला होगा। और अभी भी ये स्टॉक जो हैं, जो मैं आज बताने वाला हूँ, इन पे भी आपको नज़र रखनी है क्योंकि ये आने वाले टाइम के राजा बनने वाले हैं। ये स्टॉक कभी नीचे गिर ही नहीं सकते। अगर मैं ये आपको वीडियो दिखाऊं जो मैंने लास्ट ईयर बनाई थी, ये देखो आप।
रेलवे सेक्टर बहुत बड़ा है। अगर आप सोचेंगे कि रेलवे बंद हो जाएंगी कल से, इनके सारे स्टॉक गिर जाएंगे, तो आप गलत सोच रहे हैं। रेलवे कभी बंद नहीं होगी, इनके स्टॉक हमेशा आगे।
यस, सही है, रेलवे कभी देखो बंद नहीं होने वाली। रेल एक ऐसी चीज़ है जो हर एक इंसान की ज़रूरत है। आप ये मत देखो कि आप तो एरोप्लेन का टिकट बुक कर सकते हो। मेजरली जो पर्सन है, जो लोग हैं इंडिया में, जो लोग हैं वो यूज करते हैं रेल। रेल क्यों यूज करते हैं? क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा किफ़ायती होती है। और जब रेल किफ़ायती होगी, रेल का ज़्यादा यूज करेंगे लोग, तो जब रेल के पास रुपया आएगा तो रेल के स्टॉक्स जो हैं, रेल की जो कंपनीज़ हैं, उनके पास भी रुपया आएगा। जब उनके पास रुपया आएगा तो वैल्यू बढ़ेगी कंपनीज़ की, और अगर आप उन कंपनीज़ में रुपया लगाओगे तो प्रॉफिट होगा आपका। तो यही मैंने बताया था RVNL, ये उस टाइम पे ऑलमोस्ट थर्टी फाइव रुपीज़ का था। आज देखो ये कहाँ पे पहुँच गया। अगर मैं फिर से आपको दिखाऊं तो ये देखो थर्टी नाइन पे पहुँच गया था उस दिन। उस दिन मैंने उससे पहले भी बताया था, लेकिन उस दिन ये थर्टी नाइन पे पहुँच गया था। कितने का जंप था? ऑलमोस्ट साढ़े नौ परसेंट का। तो ये जो स्टॉक्स हैं ये आपको देखो हमेशा याद रखना, अगर आपको अमीर बनना है, अगर आपके पास एक दो लाख पाँच लाख रुपए हैं और आप चाहते हो कि आप करोड़पति बनो, तो आपको ऐसे स्टॉक निकालने पड़ेंगे जो आपको एक साल में हंड्रेड परसेंट से ज़्यादा रिटर्न दे दें। अगर ऐसे स्टॉक आप निकाल पाते हो तभी आप प्रॉफिट बना पाओगे, तभी आप प्रॉफिट तो देखो बना ही लोगे, लेकिन तभी आप अमीर बन पाओगे। अगर आप सोचो कि आगे जान आने वाले टाइम में आप करोड़ों रुपए बना लो स्टॉक मार्केट से, तो आपको रिलायंस, टाटा, टाइटन और भी बहुत सारी कंपनीज हैं, इनको छोड़ना होगा। जैसे अदानी है, ये सब छोड़ दो, क्योंकि ये आपको करोड़पति नहीं बना पाएंगे। आपने एक लाख रुपए लगाया, ये पाँच लाख रुपए कर देंगी दो तीन साल बाद। अगर इससे आप खुश हो तो ठीक है, लेकिन अगर आपको एक लाख के दस लाख बनाने हैं, वो भी छः से बारह महीने में, तो फिर आपको ऐसे स्टॉक पे मेहनत करनी पड़ेगी, उन्हें ढूंढ के लाना पड़ेगा। अगर आज मैं बात करूं RVNL, तो देखो ये कहाँ पे पहुंच गया है, ऑलमोस्ट नाइन्टी रुपीज़ पे ये पहुंच चुका है, यानी कि पैसा डबल से भी ज़्यादा हो गया है। अगर यहाँ पे मैं आपको वन, वन ईयर का दिखाऊं तो कितना मैंने यहाँ पे आपको सजेस्ट किया था थर्टी नाइन पे, तो ऑलमोस्ट हंड्रेड परसेंट से ज़्यादा रिटर्न मिला है आपको। कब से? केवल नवंबर से, नवंबर दो हज़ार बाईस से अगर अभी तक देखोगे तो आपको एक सौ परसेंट से भी ज़्यादा रिटर्न। अब ऐसे स्टॉक अगर आप निकाल पाते हो तो फिर वेल एंड गुड, आप करोड़पति बनने वाले हो। नहीं निकाल पाते तो जो मैं स्टॉक बताता हूँ आपको बस उन पे नज़र रखनी है। मैं ये सजेस्ट नहीं कर रहा आपको कि आप उसमें रुपया लगाई दो, वो आप अपने हिसाब से सोचना, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से सलाह लेना। लेकिन मेरा काम क्या है कि मैं ढेरों कंपनीज में से, स्टॉक मार्केट में हज़ारों कंपनी लिस्टेड हैं, आप हर एक कंपनी पे हर दिन नज़र नहीं रख सकते, अकेला इंसान नहीं रख सकता, क्योंकि इसीलिए इतनी बड़ी-बड़ी कंपनी बनाई जाती हैं जो कि अपने कस्टमर को सपोर्ट देती हैं, उनको स्टॉक निकाल निकाल कर बताती हैं कि ये आप स्टॉक देख सकते हो। तो मेरा काम तो, और मैं तो और आपको फ्री में बता रहा हूँ, तो मेरा काम ये है कि इन ढेरों कंपनी में से एक ऐसी कंपनी ढूंढ के निकालना जो आने वाले टाइम में या फिर जो गवर्नमेंट है वो उस सेक्टर को बूस्ट कर रही हो, या वो पर्टिकुलर सेक्टर बहुत ज़्यादा अच्छी ग्रोथ कर रहा हो, अगर कंपनी में अच्छी चीज़ें चल रही हैं, तो मैं ऐसी कंपनी आपको बताता हूँ। तो ये कंपनी तो खैर आप मिस कर गए हो, अभी ये और ऊपर जाएगी क्योंकि इसने देखो ये सपोर्ट लेवल को तो तोड़ दिया है, तो और ऊपर ये जाएगी। लेकिन अब आप इसको भूल जाइए। अगर दूसरी कंपनी पे आपको नज़र रखनी है तो वो है I R F C share. I R F C यानी कि Indian railway finance corporation limited, इस पे आप नज़र रख सकते हो क्योंकि ये स्टॉक भी आने वाले टाइम में आपको अच्छा खासा मूव दे सकता है। अभी तो इसका आप देखोगे इस लेवल पे सपोर्ट है और सॉरी रेजिस्टेंस है, अगर ये रेजिस्टेंस को ब्रेक करती है तो फिर अच्छा यहाँ पे आपको मूव देखने को मिल सकता है। यानी कि थर्टी फाइव रुपीज़ के ऊपर अगर ये ट्रेड करता है, थर्टी फाइव थर्टी सेवन रुपीज़ के ऊपर ये ट्रेड करता है अगर एक से दो दिन और, और थोड़ा और यहाँ पे सस्टेंड होता है, तो फिर आप एक्सपेक्ट कर सकते हो कि अच्छा मूव आपको मिलेगा यहाँ से। अगर करेंटली हम बात करें तो ठीक है, अभी सही प्राइस पे मिल रहा है, अगर चाहो आप तो इस पे नज़र रख सकते हो और आने वाले टाइम में ये आपको अच्छा रुपया बना के दे सकता है। यहाँ पे आप देखो अच्छा कंसोलिडेट हुआ था। हमेशा यही याद रखा करो, जो स्टॉक सबसे ज़्यादा कंसोलिडेट होता है वो सबसे अच्छा मूवमेंट देता है। अभी ये मत सोचो कि ये यहाँ से गिर गया है, देखो इतना तो ये किसी भी स्टॉक के लिए कंसोलिडेशन ही होता है, लेकिन ये छोटे प्राइस में है तो हमें ये लग रहा है कि अरे ये तो बहुत ऊपर नीचे हो रहा है। अगर यही हज़ार में होता और ये आठ सौ होता फिर हज़ार होता तो फिर हमें लगता कि अरे ठीक है ये तो कंसोलिडेशन फेज है। तो इस कंपनी पे आपको नज़र रखनी है, आने वाले टाइम में आपको ये कंपनी अच्छी खासी भागती हुई देखने को मिल सकती है। So that's all in this video दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में। Signing off.